हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Love Babbar and welcome to the channel Code Help. तो हम पहुंच चुके हैं हमारे लेक्चर नंबर 48 पर। यहाँ पे हम बात करने वाले Linked List के एक और अच्छे से प्यारे से क्वेश्चन के बारे में। इसका नाम है रिमूव डुप्लीकेट्स, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के दो टाइप्स होते हैं। अगर मैं आपसे स्पेसिफिक बात करूं यार, तो ये क्वेश्चन दो फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। पहला क्या होता है कि यार remove duplicates, remove duplicates from a sorted link list. आपको एक सॉर्टेड Linked List होगी जिसमें एलिमेंट सॉर्टेड ऑर्डर में होंगे, असेंडिंग या डिसेंडिंग। आपको उसमें से डुप्लीकेट एलिमेंट हटाने हैं, यूनिक बना देना है, ठीक है, Linked List को। और दूसरा का टाइप होता है, क्या बोलते हो, फ्रॉम अ अनसॉर्टेड, ये रैंडम ऑर्डर में एलिमेंट्स पड़े हैं, उसमें डुप्लीकेट ऑर्डर आपको रिमूव करने हैं। अभी हम पहले इसकी बात करते हैं, बाद में इसकी बात करेंगे। तो जब मैं पहले वाले क्वेश्चन की बात करता हूँ, आपको यूआई पे भी दिख रहा होगा ये स्क्रीन पर, remove duplicates from sorted list. तो क्वेश्चन क्या कहता है, इसको समझते हैं। क्वेश्चन कहता है कि यार इनपुट मैंने Linked List दूंगा, जैसे कि मान लो कि ये वन है, ये टू है, ये टू है, ये थ्री है, ये थ्री है, ये थ्री है, ये थ्री है, ये फोर है और ये नल कैरेक्टर है। अगर ये मेरा इनपुट है तो मुझे करना है, मुझे भैया हटाने हैं डुप्लीकेट एलिमेंट। तो यार ये दो यहाँ पे दो बार है, इसको हटा दिया। फिर थ्री भी यहाँ मल्टीपल टाइम्स है, तो मुझे तो एक ही बार रखना, बाकी सारे हटा दूंगा। तो अब क्या बचा मेरा आउटपुट में, क्या आंसर आ गया कि यार ये वन हो गया, फिर ये टू आ गया, फिर ये तो हट गया, इसके बाद क्या है थ्री, तो ये थ्री आ गया, ये भी हट गया, ये भी हट गया, ये भी हट गया, फिर सीधा फोर आ गया और ये नल का पॉइंट कर रहा है। तो हर एलिमेंट ध्यान से देखें तो यूनिक है ना, कोई भी डुप्लीकेट एग्जिस्ट नहीं करता Linked List के अंदर। अब तो ये क्वेश्चन कहता है कि हमें ये चीज़ करके देनी है और इसको हम कहते हैं remove duplicate from a sorted link list. ये सॉर्टेड ऑर्डर में थी, देखो पहले वन था, फिर टू था, फिर ये सेम सेम आ रहा है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में बेसिकली, है ना। असेंडिंग ऑर्डर में आपके पास लिस्ट पड़ी हुई थी और आपने इसके सारे के सारे डुप्लीकेट्स को हटा दिया है। अनसॉर्टेड वाला भी समझेंगे अभी, वो भी करेंगे, बट पहले हम ये सॉर्टेड वाला क्वेश्चन कर रहे हैं और इसकी Approach सोचते हैं एक बार कि भैया चलो ठीक है, इसको सॉल्व कैसे करना समझते हैं। मैंने बोला ठीक है, Approach बहुत सीधी सादी है, जो आपके दिमाग में आ रही है बस वही है, एक बार कंफर्म कर लेते हैं। तो Approach को डिस्कस करने से पहले आपकी रिदम ब्रेक ना हो, फटाफट से यहाँ पे जो वीडियो स्पॉन्सर्स उनको शाउट आउट देते हैं और फिर Approach में डिस्कस करेंगे, ठीक है।
This video is sponsored by Relevel. Relevel is India's first hiring platform जो कि आपकी सहायता करता है ड्रीम जॉब ग्रैब करने में। आपको कोई डिग्री, एक्सपीरियंस या डिप्लोमा की नीड नहीं है। आप Relevel के द्वारा सिर्फ Relevel टेस्ट देखकर क्रैक कर कर अपनी ड्रीम जॉब ग्रैब कर सकते हैं। और सबसे प्यारी चीज़ कि आपको कोई भी पैसे देने की नीड नहीं है, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। Relevel is conducting test in nine category जो कि आपको यहाँ पर विजिबल होंगी। कुछ नई कैटेगरीज भी ऐड हुई हैं, जैसे कि operations associate test, HR generalist test, associate product management test, जो कि सैलरीज अराउंड ट्वेंटी फाइव एलपी तक प्रोवाइड करती हैं। Jobs are offered from 200 plus big companies like Paytm, Razorpay, Cred, etcetera, right. If you are unable to decide, अगर आपको अभी भी समझ नहीं आ रहा है कि यार क्या किया जाए, तो यहाँ पर मॉक टेस्ट का एक सेक्शन है, यहाँ पे आप जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, सैंपल टेस्ट देंगे, आपको आइडिया लग जाएगा कंपनी किस किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछती है। Relevel ने अब तक 10 crore plus worth jobs already provide कर दी है कैंडिडेट्स को। पैकेजेस की अगर बात करें तो यहाँ पर अराउंड आप 40 एल तक के पैकेजेस भी ग्रैब कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स आपके सामने यहाँ पर शो हो रहे होंगे अचीवर्स के।
और एक और चीज़, अगर आप यहाँ मंथली लीडर बोर्ड में बने रहते हैं तो आपको exciting prices like MacBook, iPhone, Apple Watch वगैरह भी मिलते रहेंगे। तो भैया आप क्या करें, अब कुछ नहीं करना, जाना है इस प्लेटफॉर्म पर, रजिस्टर करना है, अपना टेस्ट बुक करना है और कंपनी क्रैक करके मुझे मेल कर देना कि भैया चलो Placement तो लग गई, मज़ा आ गया, पता हो पार्टी का देनी है, ठीक है। तो धन्यवाद।
तो अब स्टार्ट करते हैं Approach के साथ। Approach में मुझे क्या समझ आ रहा है कि यार मैं किसी भी एलिमेंट पे अगर होऊँगा, कोई भी मैं करंट एलिमेंट पे हूँ, तो अगर आगे मुझे डुप्लीकेट एलिमेंट दिख रहा है उसको डिलीट कर देना। एग्जाम्पल के लिए एक छोटी सी Linked List लेते हैं यार। मान लो यहाँ वन है, यहाँ टू है, यहाँ टू है और यहाँ थ्री है और यहाँ नल करेक्टर है। सिंपल सी ये इनपुट Linked List हमें मिल गई, इस प्रकार का इनपुट मिल गया। हमने क्या बोला, मान लो मेरा करंट एलिमेंट अभी स्टार्ट हुआ, ये तो हेड था, मैंने मान लो इस पर अपना करंट पॉइंटर डाल दिया, ठीक है। अब क्या हुआ, मैंने बोला कि चलो ठीक है, इसके आगे क्या है चेक कर लेता हूँ एक बार। आगे टू है तो टू तो डिफरेंट है वन से, one not equal to two भाई, बहुत बढ़िया। तो जब ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई कर जाए तो भैया यहाँ से हटाओ और आगे बढ़ाओ, यहाँ पहुँच गया। अब मैंने फिर दोबारा चेक किया कि यार आगे वाला सेम है क्या, अरे यार two equal to equal to two आ गया। जब ये हो गया, जब इक्वल आ जाए तब मुझे क्या करना है, इक्वल वाले केस में डिलीट कर देनी है नोड, इक्वल केस में नोड को डिलीट कर देना है। समझ में आई ये बात? तो मैंने क्या किया, मैंने यार ये वाला पॉइंटर काट के इसको पॉइंट करवा दिया अगली वाली नोड को, और इसको बोला कि भैया तू तो हो जा डिलीट, तू तो हो जा डिलीट। समझ में आ रही है? तो जब यहाँ पे मैंने देखा नॉट इक्वल टू वाला केस, नॉट इक्वल टू वाले केस में मैंने क्या किया था, करंट को मैंने आगे बढ़ा दिया था, करंट इक्वल टू करंट का नेक्स्ट। और ये जो इक्वल टू इक्वल टू वाला केस आया, जब डेटा इक्वल हो गया तो उसमें मैंने दो स्टेप किए। पहला स्टेप क्या किया कि यार मैं ना ये पॉइंटर जो है इसको आगे बढ़ा देता हूँ, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट टू ये है करंट, और ये पॉइंटर क्या है, इसका नाम क्या है पॉइंटर का, करंट का नेक्स्ट, ठीक है। और ये वाले पॉइंटर क्या बोलेंगे हम, करंट के नेक्स्ट का नेक्स्ट, है ना। तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला पॉइंट टू नेक्स्ट के नेक्स्ट का नोड, यानी कि मैंने क्या बोला कि करंट का जो नेक्स्ट है, यानी ये जो पॉइंटर है, मैंने बोला करंट का जो नेक्स्ट है उसको कहाँ पॉइंट कराओ, करंट के नेक्स्ट के नेक्स्ट पे। तो इस लाइन से क्या होने वाला है, इस लाइन से ये हट जाएगा, ये वाला पॉइंटर हट जाएगा और ये जो है यहाँ पे लग जाएगा। इसका क्या करें भैया, इसको डिलीट करा देना यार। मैंने क्या बोला, डिलीट करवा दो डुप्लीकेट वाले को, डुप्लीकेट वाले को। बहुत बढ़िया। तो हमें क्या दिख रहा है, कोई भी अगर ऐसे डुप्लीकेट एलिमेंट आएगा तो मैं डिलीट करता जाऊंगा, और मुझे आगे सिर्फ तभी बढ़ना है जब भैया ये वाली कंडीशन ट्रू हो रही हो। ये कंडीशन है क्या बेसिकली, ये कंडीशन ये है यार कि करंट का data is not equal to current के आगे वाले का डेटा, यानी करंट के नेक्स्ट का डेटा। सिंपल सिंपल हो गया, यही था क्वेश्चन। क्वेश्चन में सिर्फ इतनी सी गेम है कि यार सेम मिल गया, मतलब ये दोनों सेम डेटा आ गए। क्वेश्चन क्या कहता है कि अगर मान लो ये Linked List है, क्वेश्चन कहता है अरे यार तू यहाँ पे है अभी और अगले वाला सेम है, ओ सेम मिल गया, चलो ऐसा कर इसको हटा दे और इसको सीधा आगे बढ़ा दे। सिंपल, इतना करना है, दो स्टेप की गेम है। पहले पॉइंटर हटा के यहाँ घुसा देता हूँ और इसको डिलीट कर दूंगा। ऑर्डर क्या होगा Code करते करते हमें सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम Code करने चल पड़ते हैं एक बार, ठीक है। आज हम यहाँ पर Code नहीं लिखेंगे, आज हम सीधा Code लिखने चल पड़ेंगे ताकि आपका दिमाग भी अब थोड़ा फटाफट चलने लग जाए। हमने क्या बोला, चलो Code लिखना शुरू करते हैं। पहला केस क्या समझ आता है कि मान लो Linked List एम्प्टी है, एम्प्टी लिस्ट है। एम्प्टी लिस्ट के केस में क्या होने वाला है, मैंने बोला कि यार if head is equals to is equal to null, इसका मतलब है Linked List एम्प्टी है। इस केस में कुछ कर ही नहीं सकता मैं यार, नल रिटर्न कर दो। ये बात समझ में आ गई, बहुत बढ़िया। सेकंड केस क्या होगा, नॉन नल। अब जो हम यहाँ पहुंच गए तो इसका मतलब है कि हमारी नॉन एम्प्टी लिस्ट है यार, एटलीस्ट एक नोड तो है ही है। चलो इसमें क्या करने वाले हैं, मैंने क्या बोला, चलो फटाफट से ना करंट पॉइंटर ले लेते हैं। मैंने बोला node star current is equals to head, current pointer आ गया हेड पे, सिंपल। अब मैंने क्या बोला, एक लूप चलाते हैं यार। मैंने क्या बोला, एक लूप चलाते हैं। मैंने बोला वाइल जब तक करंट नल के इक्वल नहीं है ना ब्रो, चलता जा, while current not equal to null, तब तक चलाते जाओ। अब हमें ये चीज़ करनी है कि हमें करंट वाला पॉइंटर, यानी कि अगर मैं यहाँ पे हूँ, अभी करंट यहाँ पे, तो मुझे करना है इस डेटा को इस डेटा से कंपेयर करना है। इस डेटा को मैं क्या बोलूँगा, करंट का डेटा, और इस डेटा को मैं क्या बोलूँगा, करंट के नेक्स्ट का डेटा। इस पर करंट नहीं है अभी, करंट इसके ऊपर है, ठीक है, करंट के नेक्स्ट का डेटा। तो मैंने फटाफट से यहाँ पे क्या लिख लिया, if current का डेटा, इसमें एक छोटी सी गलती होगी, is equal to equal to current के नेक्स्ट का डेटा। इसमें एक छोटी सी गलती है, कंडीशन अभी समझाएंगे। एल्स यानी इक्वल नहीं है, ओके। तो ये कौन सी कंडीशन है, not equal वाली। हमने not equal वाली कंडीशन अभी देखा क्या था कि यार not equal वाली कंडीशन के अंदर मैंने अभी देखा not equal वाली कंडीशन थी मेरे सामने, ये रही। इस कंडीशन मैंने बोला करंट को आगे बढ़ा दो, तो मैंने बोला current is equal to current का नेक्स्ट, बहुत बढ़िया। और ये इक्वल वाली कंडीशन है, इक्वल वाली कंडीशन है, मैंने क्या बोला था कि यार बस उसको आगे वाले नोड पॉइंट करा देना और डिलीट करवा देना जो एलिमेंट डुप्लीकेट आ रहा है, ठीक है। एक चीज़ ध्यान से देखते हैं, मैंने करंट तो चेक कर लिया कि वो नल के इक्वल नहीं होगा, है ना, तो यानी ये वाली चीज़ चेक हो गई, बट मुझे ये नहीं पता क्या पता करंट का नेक्स्ट नल हो, तो करंट का नेक्स्ट नल चेक भी तो लगाना पड़ेगा मुझे, है ना। अगर मैं चाहता हूँ कि मैं ये वाली कंडीशन ढंग से लगा पाऊँ और कोई नल पॉइंटर एक्सेप्शन ना आए या फिर कोई सेगमेंटेशन फॉल्ट ना आए, तो भैया मुझे इस बात का ध्यान रखना है कि करंट का नेक्स्ट भी नल ना हो। करंट तो मैंने चेक कर लिया, आप लूप के अंदर तभी आओगे जब करंट नल नहीं होगा, तो ये वाला पार्ट तो अच्छा चल जाएगा, बट हो सकता है करंट का नेक्स्ट नल हो, तो मुझे पहले ही यहाँ पे कंडीशन एक और लगा देता हूँ। लेट से कंडीशन क्या आ गई कि यार करंट का next is not equal to null.
ठीक है, यहाँ पे अगर हम चाहें तो इसको और अच्छे से कर सकते हैं, और अच्छे से ये कर सकते हैं कि मैं current not equal to null की जगह करंट का next not equal to null कर दूँ, यहाँ पे इस प्रकार कर दूँ, बट मैं चाहता नहीं वो करना, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं इसलिए मैं वो चीज़ कर ही नहीं रहा। तो मैंने यहाँ पे अलग से कंडीशन लगा दी, क्या फ़र्क पड़ता है, क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। मैंने बोला कि करंट का next not equal to none होना चाहिए, उसके बाद मैं कंडीशन चेक करनी शुरू करूंगा। क्या अगर डाटा तुम्हारा इक्वल है, अगर डेटा तुम्हारा इक्वल है तो तुम क्या करोगे भैया, उस डुप्लीकेट नोड को हटाओगे और जो करंट नोड है उसको आगे पॉइंट करवा दोगे। ठीक है, तो मैंने क्या बोला कि मान लो मेरी Linked List इस प्रकार है, वन टू टू और थ्री और ये पहला केस क्या होगा कि करंट यहाँ पे आया है, तो करंट ने क्या किया, वन को टू को कंपेयर किया, one not equal to two आया है, नॉट इक्वल टू केस में करंट यहाँ से हट के यहाँ पे चला गया, ये पहला केस हो गया। अब इस केस में आया तो भैया यहाँ पे ये टू है और अगले वाला भी टू है, तो two is equal to equal to आ गया, ओ भाई ये तो इक्वल है। इक्वल के केस में अब मैं क्या करूँ, इसको समझते हैं। मैंने क्या बोला कि मुझे इसको यहाँ से हटा के यहाँ पे लेके जाना है, तो मुझे इसका एड्रेस पता होना चाहिए यार, और इसका एड्रेस क्या है, ये वाला पॉइंटर। इस वाले पॉइंटर का नाम क्या है, ध्यान से देखें तो ये जो है ये करंट है, तो ये पॉइंटर का नाम क्या होगा, करंट का नेक्स्ट। उसी प्रकार अगर मैं ये वाले पॉइंटर की बात करूँ एक आगे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, करंट के नेक्स्ट का नेक्स्ट। तो करंट का नेक्स्ट करंट किसको पॉइंट कर रहा है, इसको पॉइंट कर रहा है। समझ आई? तो मैंने क्या बोला, एक नेक्स्ट ले लेता हूँ यार, मैंने यहाँ पे एक नोड बना ली कि नेक्स्ट का नेक्स्ट। ठीक है, इसका हमने क्या बोला, क्या चीज़ है ये है करंट के नेक्स्ट का नेक्स्ट। ठीक है, तो हमने बेसिकली इसके ऊपर एक पॉइंटर ले लिया ताकि मैं इसको काट के सीधा इसे पॉइंट करा पाऊँ। ये बात समझ में आ रही है? ये बात समझ में आ रही है, है ना? ऑर्डर मैंने बोलता हम डिसाइड करेंगे, हमें भी पता है कि ये दो स्टेप हमें करने हैं, ये वाला स्टेप वाला स्टेप किस ऑर्डर में करने हैं वो भी हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो मैंने बेसिकली एक ये पॉइंटर जो है, ये वाला पॉइंटर इस नोड के कॉरस्पॉन्डिंग हमने क्रिएट कर लिया ताकि मैं इसको इसके यहाँ पे पॉइंट करा पाऊँ। ठीक है, अब मैंने बोला दो काम है यार, एक तो इसको काट के यहाँ पॉइंट कराना है और एक इस वाला नोड को डिलीट करवाना है। कैसे करेंगे समझते हैं। मैंने क्या बोला कि यार ऐसा करो, जो नोड डिलीट करानी ना वो सबसे पहले रख लो। मैंने बोला यहाँ पे लिखा नोड टू डिलीट और इसमें क्या आ गया, ये है करंट का नेक्स्ट, है ना, यही है ना, ये जो है करंट का नेक्स्ट इस वाले नोड को पॉइंट कर रहा है, इसको डिलीट करना है, तो मैंने बोला डिलीट करनी है, तो इसको डिलीट कर दो ब्रो, इसका नाम लिखा डिलीट और यहाँ पे लिखा नोड टू डिलीट। ठीक है, ये वाला पार्ट भी हो गया। तो अब बेसिकली हमने क्या कर दिया, हमने ये डिलीट कर दिया, खत्म। ठीक है, अब ये वाला पॉइंटर था, मैंने बोला ये वाला पॉइंटर जो है करंट का नेक्स्ट, उसको उठा के यहाँ लगा दो यार। तो हमने बोला करंट का next is equals to next का नेक्स्ट, जो हमने ऊपर यहाँ पे क्रिएट किया था। समझ में आई ये चीज़? तो इतना हमने कर दिया और हमने फटाफट से इसको अच्छे से फॉर्मेट कर दिया और हमने बोला आंसर में भैया रिटर्न है, जो भी हमने मॉडिफाइड लिस्ट है उसका हेड भेज दिया।
ठीक है, एक बार इसको फटाफट से रन करके देख लेते हैं, चलता भी है ऐसे ही बस बेवकूफ़ बनाई जा रहा है। रन करते हैं, करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, फटाफट सबमिट कर लेते हैं और देखते हैं क्या आंसर आता है। फटाफट सबमिट कर लेते हैं और देखते हैं क्या आंसर आता है। करेक्ट आंसर आ जाना चाहिए मेरे हिसाब से। तो हमारा आंसर करेक्ट आ गया, बहुत बढ़िया। ठीक है, एक बार दोबारा समझ लेते हैं, इस बच्चे को समझ में नहीं आया उसको अब समझ में आ जाएगा। हमने क्या बोला था शुरू में कि यार मुझे ना अगर डुप्लीकेट मिल जाता है यानी इक्वल इक्वल हो जाता तो मैं क्या करूँगा, दो चीज़ें हैं यार, एक तो ये पॉइंटर सही दिशा में पॉइंट कराना है और एक ये डुप्लीकेट नोड को डिलीट कराना है। दो स्टेप मैंने लिख लिए थे। मैंने बोला ऑर्डर डिसाइडेड नहीं है भाई, हो सकता है ये पहले करना हो या फिर हो सकता है ये पहले करना हो, कुछ भी करना हो, कोड करते हुए देख लेंगे। समझ में आ गई? चलो हमने क्या बोला कि अगर ये एक Linked List है वन टू टू थ्री और ये नल पॉइंटर, स्टार्टिंग में करंट यहाँ पर होगा, तो आपने वन और टू को कंपेयर किया तो क्या हुआ, one not equal to two आ गया। इस केस में आपने क्या बोला, करंट को आगे बढ़ा दो, यानी current is equal to current का नेक्स्ट। ठीक है, तो आपका करंट यहाँ से हट गया, करंट आपका यहाँ से हट गया। अब कहाँ पॉइंट कर रहा है, यहाँ कर रहा है। इस केस में आपने इस वाले एलिमेंट को और इस वाले एलिमेंट कंपेयर कराया तो आपको क्या आ गया, टू तो इक्वल है भाई टू के। समझ में आई? इक्वल कंडीशन हमने क्या बोला था, दो चीज़ें करनी है यार, एक तो ये वाला पॉइंटर अपडेट करना है, ठीक है, और एक ये वाली नोड डिलीट करनी है। दो स्टेप है हमारे पास। ठीक है, तो हमने क्या बोला यार कि इस पॉइंटर को मुझे कहाँ पर लगाना है, इस पॉइंटर को मुझे यहाँ पर लगाना है, तो इसकी लोकेशन पहले स्टोर करा लो। इसकी लोकेशन क्या है, ये है करंट का नेक्स्ट, ये वाला एरो करंट का नेक्स्ट, और ये वाला एरो क्या है, करंट के नेक्स्ट का नेक्स्ट। तो मैंने एक लोकेशन, एक पॉइंटर बना लिया यार, जिसका नाम रख दिया मैंने नेक्स्ट नेक्स्ट। ठीक है, उसमें मैंने ये स्टोर करा ली लोकेशन। ठीक है, तो मैंने कोड वाइज यहाँ लाइन नंबर थर्टी वन में क्या किया, ये स्टोर करवा लिया। अब मैंने क्या किया, मैंने बोला पहले पहले ना ये वाली लोकेशन जो है, ये वाली जो नोड है इसको डिलीट करा देता हूँ। भैया मैं तो डिलीट नहीं करा रहा, मैं तो पहले लाइन नंबर थर्टी फोर करना चाहता हूँ, मैं तो इसको हटा के यहाँ पहुँचाना चाहता हूँ। मैंने बोला अगर हम लाइन नंबर थर्टी फोर पहले लिख देते हैं, इसको हटा के यहाँ कर देते हैं, समझ में आई, तो उसके बाद हम इसको डिलीट नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे पास इसका ट्रैक ही नहीं है। हम इस वाली नोड को, इस वाली नोड को ट्रैक कैसे कर रहे थे, इस वाले पॉइंटर से कर रहे थे, बट अब तो हमने ये पॉइंटर हटा के यहाँ डाल दिया, तो ये नोड जो है लॉस्ट हो गई, और ये लॉस्ट हो गई, डिलीट कैसे करोगे? इसलिए हमें पहले इस नोड को डिलीट करना पड़ेगा। हमें पहला ऑर्डर वाइज अगर हम बात करें तो पहले इसको डिलीट करना पड़ेगा। डिलीट के लिए क्या करना है, कुछ भी नहीं यार, कुछ भी नहीं करना, मुझे बस इसका पॉइंटर लेना है। मैंने बोला कि यार इसका एक बार पॉइंटर लेना है, इसको मैंने बोल दिया नोड टू डिलीट। तो लाइन नंबर थर्टी टू में मैंने नोड टू डिलीट यहाँ पे पॉइंट करवा दिया, और मैंने जाके बोला कि इसको डिलीट कर दो लाइन नंबर थर्टी थ्री में, फटाफट डिलीट हो गई, ये भी हट गई। अब जो ये पॉइंटर जा रहा था जिसका नाम करंट का नेक्स्ट था, उसको मैंने सही जगह पर पॉइंट करा दिया, जो कि नाम था नेक्स्ट टू नेक्स्ट। खत्म, तीन स्टेप गेम थी यार।
इसके कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंटर स्टोर कराया ताकि मैं इस पॉइंटर को हटा के सही जगह पॉइंट करा सकूँ। फिर मैंने इस नोड को डिलीट कर दिया। इसको डिलीट करने के लिए पहले इसका एड्रेस चाहिए, तो लाइन नंबर थर्टी टू में मैंने पॉइंटर बना दिया इस एड्रेस के कॉरस्पॉन्डिंग, और फिर मैंने थर्टी थ्री पे इसको डिलीट कर दिया और थर्टी फोर पे मैंने इस पॉइंटर को हटाकर सही जगह पर पॉइंट करवा दिया। बढ़िया, सिंपल सिंपल यार, आपके दिमाग में जो जो स्टेप्स आ रहे हैं वही हैं। अगर आपके दिमाग में कोई ऐसी लिस्ट होती तो आप क्या सोचते यार, सिंपल सी चीज़ है। मान लो अगर आपने वीडियो देखी तो आप क्या बोलते, आप बोलते यार कुछ भी नहीं, इस नोड को हटा दूंगा और इसको यहाँ पॉइंट करा दूंगा, यही तो करा है मैंने, और क्या करा है, यही तो करा है मैंने, और क्या करा है। यहाँ पॉइंट कराने के लिए इसका एड्रेस पता होना चाहिए और इसको डिलीट करने के लिए इसका एड्रेस पता होना चाहिए, तो वही तो हमने यहाँ पे किया पूरे के पूरे के अंदर। और इसको अगर यहाँ पॉइंट कराना तो इसको हटाना पड़ेगा, खत्म। जो आपके दिमाग में चीज़ आएगी Linked List के लिए सिंपल वही है, इसमें कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं होता, सिंपल गेम होती है। ये बात समझ में आ गई। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं फिर। कॉम्प्लेक्सिटी वाइज अगर हम डिस्कस करें तो हमें क्या दिख रहा है कि यार हम पूरी की पूरी Linked List ट्रैवर्स करने वाले हैं, तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई हमारी, ओ ऑफ एन हो गई, N equal to number of node present the link list. Space complexity क्या हो गई, ध्यान से देखो रिकर्जन तो है नहीं, आइटरेशन है, कुछ मेमोरी ले रखी है बस पॉइंटर क्रिएट करने के लिए, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी कांस्टेंट हो गई। बहुत बढ़िया, अच्छा सोल्यूशन है, मजा आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलें। अगला क्वेश्चन कहता है कि भैया remove remove duplicates from unsorted link list. अब भैया यार एलिमेंट जो हैं वो रैंडम ऑर्डर में है। जैसे एक एग्जांपल यहाँ मुझे दिया हुआ है, ये एग्जांपल को मैं फटाफट देख लेता हूँ क्या लिखा है। फोर टू फाइव एक Linked List है, ये है फोर और ये है टू, ये है फाइव, फिर ये है फोर और फिर ये है टू और फिर ये है टू और ये हो गई नल को पॉइंट कर रही है, यहाँ पे मेरा हेड होगा। बढ़िया, तो रैंडम ऑर्डर में एलिमेंट प्रेजेंट है और हमें इसको रिमूव करने हैं डुप्लीकेट्स। तो भैया ध्यान से देखो तो फोर यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं होना चाहिए, इसको हटाना पड़ेगा। टू यहाँ पर है, इसको हटाना पड़ेगा। फाइव यहाँ पर है, बाकी तो कहीं भी नहीं है। फिर टू यहाँ पर है, इसको भी हटाना पड़ेगा। तो इन शॉर्ट मेरा आंसर क्या आएगा, ये वाला फोर, ये वाला टू और ये वाला फाइव, और उसके बाद सीधा नल को पॉइंट कर दिया, खत्म। ये मेरा आउटपुट है, सिंपल। एक एलिमेंट एक ही बार होगा, बात खत्म, और कुछ भी नहीं है। समझ आ गई? चलो अब अगर मुझे इसको सॉल्व करना होता तो मैं कैसे करता, अगर मुझे इसको सॉल्व करना होता अब तो मैं कैसे करता, समझते हैं इस चीज़ को एक बार फटाफट देख लेते हैं। मैंने क्या बोला, अगर ये एरे होता और मुझे इसको <laughs> हटाना होता तो आप सिंपल एरे मतलब लूप लूप ला के गेम खेल रहे होते, मजा आता है ना। अब मैंने क्या बोला कि मैं क्या फोर लूप लगा के इसको सॉल्व कर सकता हूँ। अगर मैं इसमें दो आइटरेशन करूँ कि यार मैंने क्या किया, पहले एक पॉइंटर ना करंट यहाँ पर रख लेता हूँ फोर, और फिर पूरी Linked List चेक कर लूंगा, जहाँ जहाँ फोर होगा उसको डिलीट कर दूंगा। फिर आगे बढ़ गया, आगे बढ़ के करंट पहुंच गया यहाँ, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, इसके बाद यहाँ से पूरी Linked List चेक कर लूँगा, जहाँ जहाँ टू मिलेगा वो डिलीट कर दूंगा, हटा दिया। फिर मैंने बोला करंट आगे बढ़ गया। फिर क्या करूँगा, पूरी Linked List चेक कर लूँगा, जहाँ जहाँ फाइव मिलेगा हटा दूंगा, ठीक है। इसी प्रकार मैं पूरी Linked List ट्रैवर्स कर गया जब तक करंट नल नहीं होता। तो ध्यान से देख रहे हो आप क्या कर रहे हो, आप एक एलिमेंट के लिए आगे की सारी Linked List ट्रैवर्स कर रहे हो, आगे की Linked List ट्रैवर्स कर रहे हो। आपने पकड़ा कि यार मेरा फोर है करंट एलिमेंट, तो अब इसके आगे की सारी Linked List ट्रैवर्स करूंगा, जहाँ जहाँ फोर मिलेगा वहाँ डिलीट कर दूंगा। तो इन शॉर्ट आप क्या कर रहे हो, तो आपने क्या किया, आप पहला लूप लगाते हो जहाँ पे आप बोलते हो स्टार्टिंग में मान लो आपने करंट को हेड के इक्वल किया हुआ है, आपने बोला कि यार while current is not equal to null, ये आपका पहला लूप चल रहा है, ठीक है। फिर आपने क्या बोला कि एक नोड ले लेता हूँ टेम्प, जो कि कहाँ से शुरू होती है, इस करंट के आगे से, इस करंट के आगे से, और मैं क्या करूँगा, जब तक टेम्प नल नहीं होता, जब तक टेम्प नल नहीं होता, temp not equal to null, तब तक ये वाला लूप चलाता रहूँगा। इस लूप के अंदर क्या बोलूँगा कि यार जैसी डाटा सेम मिल जाए, किसका डाटा, करंट का और टेम्प का डाटा, जैसे ही करंट का और टेम्प का डाटा सेम मिल जाए, मतलब कि इनका डाटा इक्वल हो जाए, डेटा की बात कर रहा हूँ, ठीक है, अपने हिसाब से समझ आना, करंट के डेटा की बात कर रहा हूँ और सेम टेम्प के डेटा की बात कर रहा हूँ। तो इस केस में क्या करूँगा, वो डिलीशन वाली चीज़ कर दूंगा जो हमने पीछे भी सीखी है, ठीक है, खत्म। दो लूप लग रहे हैं भाई, दो लूप लग रहे हैं। कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, ओ ऑफ एन स्क्वायर हो गई भाई। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, ये टाइम है, ये स्पेस है, ये स्पेस हो गई ओ वन, एन स्क्वायर लग रहा है भाई। लॉजिक समझ में आ रहा होगा, बहुत सिंपल है, कुछ ऐसा रॉकेट साइंस नहीं कर दिया मैंने, समझ में आ रही है, रॉकेट साइंस नहीं कर दिया। हो सकता है कि यहाँ पर इफ कंडीशन में आपको चेंजेस करने पड़े, बट मजाक है, बहुत आसान क्वेश्चन है, दिमाग लगाओ, सॉल्व करो खुद अपने हाथ, तब मजा आएगा। हिंट थोड़ी सी मैंने आपको दे दिया क्वेश्चन के अंदर किस प्रकार सॉल्व करना है, होमवर्क इसको आपको लेना है, ठीक है। और Approach क्या हो सकती है भैया, मैंने कहा सोचते हैं यार, सोचते हैं। ये है मेरे सामने question four two five four two two और नल पॉइंटर और यहाँ पे हेड है। सेकंड Approach क्या हो सकती है, मैंने बोला अभी पीछे वाला क्वेश्चन क्या किया था, रिमूव कर दो duplicate in a sorted link list. तो लो स्टेप वन क्या रख दिया इसके अंदर हमने कि सॉर्ट कर दो Linked List, चलो सॉर्ट कर दी। स्टेप टू क्या रख दिया इसके अंदर, यूज द प्रीवियस एल्गोरिथम, जब हमने पीछे भी सीखी ना कि सॉर्टेड Linked List में डुप्लीकेट कैसे रिमूव करते हैं, वो वाले एल्गोरिथम यूज कर लेना। बन गया एक और सोल्यूशन, सॉर्ट कर दो जो कि आपका बेस्ट केस में एनालॉग एन में आप कर लोगे, ठीक है। तो एनालॉग एन में हम इसको सॉर्ट कर लेंगे और उसके बाद पीछे वाला स्टेप जो हमने देखा था उसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या थी, ओ ऑफ एन थी। तो मेरा आंसर क्या आ गया कि मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी इस सॉल्यूशन की क्या आ गई, O of n log n आ गई, और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी मुझे दिख रही है कि ओ ऑफ वन है, कांस्टेंट। एक और सोल्यूशन मिल गया भैया। थर्ड सोल्यूशन क्या हो सकता है, मैंने बोला थर्ड सोल्यूशन चाहिए, दोबारा समझते हैं क्वेश्चन क्या है मेरे सामने, four two five four two टू और नल पॉइंटर, यहाँ पर मेरा हेड पॉइंट कर रहा है, ठीक है। मैं क्या कर सकता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं इसको सिंगल ट्रैवर्सल में ही सब कुछ सारे डुप्लीकेट रिमूव कर दूँ। मैंने बोला एक मैप यूज़ कर सकता हूँ क्या, जैसे हमने मैप में वो वाली चीज़ देखी थी सेकंड लास्ट वीडियो में, जहाँ पर बोला कि मैप बनाएंगे एक नोड स्टार टाइप का, की होगी नोड स्टार टाइप की, वैल्यू होगी बूल टाइप की, इसका नाम हम रखते हैं विजिटेड। तो यहाँ बेसिकली हम ट्रैक रख रहे थे कि कौन कौन सी नोड विजिटेड हो चुकी है, मतलब कौन कौन सी नोड को हम ट्रैवर्स कर चुके हैं। तो अगर मैं यहाँ पे आके बोल दूँ मैप के अंदर कि भाई जब मैं यहाँ पे था तो फोर जो है वो ट्रू है भाई, मैंने फोर विजिट कर ली है, ठीक है। अब जब मैं आगे बढ़ूंगा तो मैं एक बार चेक कर लूँगा क्या ये नोड पहले विजिट कर चुका हूँ। तो जब मैं टू पे गया तो मैंने बोला क्या यार मैं टू विजिट कर चुका हूँ, उसने बोला नहीं किया यार तूने, तो एक और एंट्री बन गई, उसने बोला टू को आप ट्रू मार्क कर दो, बहुत बढ़िया। अब मैं आगे बढ़ गया तो उसने क्या बोला, क्या मैं फाइव विजिट कर चुका हूँ, नहीं यार अभी तक तो नहीं किया, तो एक और एंट्री बना दो फाइव की और ट्रू की, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ जाता हूँ, करंट यहाँ पे आ गया। अब उसने बोला क्या फोर विजिट कर चुका हूँ, उसने बोला फोर तो विजिट कर चुका है, तो भैया इसको हटाना पड़ेगा। हटेगा कैसे, मान लो यहाँ आप करंट के साथ एक और प्रीवियस पॉइंटर लेकर चल रहे होते तो इस प्रीवियस वाले पॉइंटर के द्वारा आप इसको आगे लगा लेते, है ना। डिलीट कैसे करना है आप सीख चुके हो यार, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है, हम पिछले तीन चार वीडियो में आपको अच्छे से सिखा चुके हैं। तो हमने ये फोर डिलीट करवा दिया, कोड आप लिखेंगे। अब मैं टू पे पहुंचा, है ना, यहाँ पे करंट आ गया टू पे, उसमें मतलब क्या टू के कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री पड़ी है, अरे टू के कॉरस्पॉन्डिंग तो पड़ी है, पहले विजिट कर चुका हूँ, तो भैया हटाओ इसको भी, डिलीट करो। करंट यहाँ से हटके आगे आ गया। उसमें मतलब क्या टू के कॉरस्पॉन्डिंग एंट्री पड़ी है, अरे भाई पड़ी हुई है मैप के अंदर, इसको भी हटाओ यार। करंट यहाँ पे आ गया, करंट नल पे आ गया, रुक जाओ। इन शॉर्ट आपकी अब Linked List जो आंसर में आ गई वो आ गई four two five. Time complexity क्या हो गई, सिंगल ट्रैवर्सल में सॉल्यूशन निकाला है, ऑफ एन हो गई। और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो गई, मैप यूज कर लिया दोस्त, मैप यूज कर लिया दोस्त। वर्स्ट केस में मान ले कि अगर यहाँ पे छः नोड हो या मान ले चार नोड होती और चारों की चारों यूनिक होती तो चार एंट्री बनती, चार एंट्री बनती ना, ये वन टू थ्री फोर और सारे के सारे ट्रू, है ना। तो वर्स्ट केस में भैया स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे हम लिख सकते हैं ओ ऑफ एन, ठीक है। स्पेस हमने बढ़ाना पड़ गया बट एट द एंड में अपने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन पे ले आया। तो अगर मेरे को कोई बोलता है कि यार remove duplicate from unsorted link list, मुझे कोई बोलता है remove duplicate from unsorted link list, तो मुझे पता है भाई मेरे पास तीन सोल्यूशन पड़े हैं, मैं कोई भी यूज़ कर लूंगा। ऑफ एन वाला सोल्यूशन है जहाँ पे सिंपल मैं दो लूप लगा दूंगा, या फिर मेरे पास ओ एन लॉग एन वाला सोल्यूशन है जहाँ पे मैं सॉर्ट कर दूंगा और फिर सिंगल ट्रेवर्सल में ऑफ एन में रिमूव कर दूंगा, है ना। एंटायर सोल्यूशन कॉम्प्लेक्सिटी तो ऑफ एन लॉग एन रहेगी, बट हाँ ऑफ एन में रिमूव कर दूंगा। थर्ड सोल्यूशन क्या है, मैप का यूज कर लूंगा भाई ऑफ एन, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान रखना यार, किसी भी क्वेश्चन को आप सॉल्व करते हो आपको मैप वाला सोल्यूशन मिल जाता है, इसको मैप से भी सॉल्व कर सकते हैं। हमेशा वो सोल्यूशन ईजी होता है समझने में।
आपको लगे यार ये तो मेरे को जल्दी समझ में आ गया, इंटरव्यूअर अगर पूछेगा तो यही बता दूंगा। जितना मैंने अपने इंटरव्यू जितने भी दिए हैं, जितना एक्सपीरियंस मैंने लिया, मुझे हमेशा ये चीज़ फेस करनी पड़ेगी जब भी मैप वाला सोल्यूशन बताता हूँ ना, ठीक है ऑप्टिमल है, ठीक है, आ, जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मैक्सिमम हो सकती है उसमें आपने सॉल्व कर दिया, बट मैप वाला सोल्यूशन बताने के बाद इंटरव्यूअर पक्का मुझे बोलता हमेशा कि चलो ये वाला बढ़िया है, पर इसके अलावा बताओ। तो अगर किसी भी क्वेश्चन के मल्टीपल अप्रोचेस हैं सॉल्व करने के, तो सिर्फ मैप वाला देख के हट मत जाना दोस्त, एक ना एक एक्स्ट्रा देख लेना कि और किस प्रकार सॉल्व किया जा सकता है। मैं तो बोलूँगा सारे देख लेना, अपना खुद का पहले बनाने का ट्राई करना, बट अगर मैप वाला सोल्यूशन है तो सिर्फ मैप देख के मत चले जाना, फंस जाओगे, इस बात का ध्यान रहे। तीन सोल्यूशन देख लिए दोस्त, ठीक है। होमवर्क क्या कहता है? होमवर्क ये कहता है कि इसको कोड करें। हमने होमवर्क पिछले कुछ वीडियो में कम कर रखा है, बढ़ाना शुरू करते हैं, ठीक है। ये वाली चीज़ आपके लिए एक होमवर्क है, बहुत बढ़िया। एक और क्वेश्चन होमवर्क में दे रहा हूँ, इसको सॉल्व करना है यार, थोड़ा होमवर्क अच्छा कर रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाए। क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है कि मेरे पास एक सर्कुलर Linked List है, मेरे पास एक सर्कुलर Linked List है इस प्रकार की। यहाँ पे मान लो हेड एक पॉइंटर है ट्रैक करने के लिए बेसिकली। मुझे क्या करना है, इसको स्प्लिट इनटू टू हाफ्स। समझ में आ गई बात? आपको इस सर्कुलर Linked List को टू हाफ में स्प्लिट करना है। एग्जाम्पल के लिए लेट से यहाँ पे अगर वन होता, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, और सिक्स ने वापस यहीं पॉइंट कर दिया, और ये मान लो हेड है। ये आपका इनपुट Linked List आ गई। मैंने बोला मुझे आउटपुट में दो Linked List चाहिए, दो हाफ में तोड़ दो। तो पहला हाफ क्या होगा, ये एक हाफ हो गया और फिर ये एक हाफ हो गया। बेसिकली ये तीन नोड्स हो गई और ये तीन नोड्स हो गई। ये बात समझ में आ रही है? तो आपका आउटपुट मुझे क्या दोगे आप? आप बोलोगे आउटपुट के अंदर कि वन टू थ्री, इसको सर्कुलर बना के देना और इसका ये वाला पॉइंट ट्रैक मुझे दे देना। सेकंड क्या कहता है, ये four five six, four five six, और इसको सर्कुलर बनाना, इसका भी एक हेड पॉइंटर बनाना हेड टू करके। तो मुझे आउटपुट में ये दो Linked List के हेड चाहिए जो कि खुद भी सर्कुलर हैं, याद ध्यान रहे, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है यार, ट्रैवर्स करना आने चाहिए, आप सॉल्व कर लेंगे, बड़ी बात नहीं। अगर मान लो ऑड की Linked List होती, ऑड नंबर ऑफ नोड्स होती तो क्या होता, तो ऐसे बन जाता यार थ्री फोर फाइव और यहाँ पहुंचा पड़ा और मान लो यहाँ पे हेड है, तो ये कुछ इस प्रकार सोल्यूशन होता है इसका। पहले Linked List में मान लो कि ये तीन नोड आ गई और दूसरी में मान लो कि बची हुई दो नोड आ गई, तो आपका आंसर क्या हो गया, वन टू थ्री, और ये ऊपर आ गया, इस पर हमने एक हेड दे दिया एक, अगला वाला ये हो गया चार, ये हो गया पाँच, ये सर्कुलर Linked List हो गई, इसके ऊपर एक हेड आ गया। क्वेश्चन समझ में आ गया अच्छे से, बहुत बढ़िया। होमवर्क में करके लाएंगे इसको और कमेंट में सबमिट करना, या फिर हमारा गिटहब पर रेपो बनी पड़ी है, ठीक है, गिटहब पर रेपो बनी पड़ी है, सर्च कर लेना Love Babbar, आपको दिख जाएगी Codehelp DSA सीरीज लिख के, और वहाँ पर आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इसके सोल्यूशन को। जो भी हमारा इस लेक्चर नंबर का लेक्चर लेट से 48 है, तो 48 वाली डायरेक्टरी में जाके इसके सोल्यूशन को कंट्रीब्यूट कर देना, मज़ा आएगा। थोड़ा बहुत आप गिटहब भी सीख जाएंगे, है ना, कंट्रीब्यूट करने का भी आपको एक टेस्ट मिल जाएगा। बहुत बढ़िया। तो शुभ इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हम सबको कंसिडर कर रहे हैं आजकल सारी approaches, optimised approaches, time complexities, space complexities, homework, और भी कुछ अच्छा कर सकते हैं, बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।